हेलो एवर्वन दोस्तों तो कैसे आप सुभी एक बार फिर साथ स्वागत था हमारे चैनल इस्टडीवी ताकास पर तो दोस्तों जैसा कि हम लोगों ने पिसली वीडियो में एक नोट पॉइंट देखा था फर्स्ट वाला नोट पॉइंट तो उसका हम लोग एक्जांपल द बता दूं यह देखिए आपके सामने सैलसिलिक इस बना हुआ हुआ है इसका फार्मुला आप लोग याद रखिए इसकी इस्ट्रक्चर ऐसे होती है यहां पर सी ओओ एच लगा होता है ठीक है यहां पर दो ग्रूप लगे होते हैं और यह बैंजीन होती है बैंजीन के इस इसमें जैसे फिनाल हमने ले लिया वे इच के साथ फिनाल हो गया ठीक है इसके आर्फ़ों पर हमने सी ओओ यह लगा हुआ है ठीक है और यहां पर ch लगा हुआ मतलब इस के सामने यहां पर त्रिपल बॉंडट से यह जुड़ा हुआ है ch ठीक है और यहां पर यह यहां पर यह पर यह यह बंजिन लिंग है यहां नोटो दो function लग गरुप लगे वह एनटो और फिर इस वाले और इस वाले के बीच में single bond है और यहां पर यह फिनल लगा हुआ है ओएच ठीक है अब देखें यह देखें यहां पर यह cross bonding है ठीक है अगर यह cross bonding यह नहीं रहती तो हम इसे हल्का साय इसको ऐसे कर करें रिप्रेजेंट करतें मतलब एक दूसरे को एक टउंच कर रहे हैं यह दोनों बॉंड ठीक है अब देखें जब इसकी रियक्षन एन एन स्टू एक्सस में कराते हैं मतलब एन एन स्टीजव में होता और इसके साथ reaction करता है तो हमें 4 more की प्राप्ति होती है छीक है इसमें दो पार्ट होते है एन एने ऊतु एनने प्लस होता है एएस्ट्यो मानेस होताँ இ रे लीएकशन कराते हैं तो हमें क्या मिलता है रुप में और NAHCO3 2nd वाली NAHCO3 जब एकसस में ले लेते हैं और इसकी रियक्सन कराते हैं तो हमें क्या मिलता है बाइप्रोडक्ट के रूप में 3H2O मिलता है ठीक है 3MH2O के मिलते हैं अब उसके बाद देखिए जब इसी की रियक्सन इसी कराते हैं एक्सर का मतलब समझ में आ रहा है ने जढ़ा मात्रा निया गया है खीक है दोस्तों तो बहुत ही जादा मात्रा में जब लिया जाता है और इसके रिएक्संस कराते हैं हम लोग इन दोनों की तो हमें one मोल CO2 बाय प्रोड़क के रूप में मिलता है ठीक है तो यह है आपका example बाकि हमारे पास note point 2 है लेकिन उसका हम लोग next वीडियो में सीखेंगे ठीक है रोस्ता तो आज के लिए इतना है बाकि मिलते हैं next वीडियो में thank you धन्यवाद